Principles of Systematics Module 100, Identification of Family Oxyopidae. Family Oxyopidae के मेंबर्स को हम लिनक्स स्पाइडर्स कहते हैं। ये काफ़ी एक्टिव स्पाइडर्स हैं, काफ़ी एजाइल स्पाइडर्स हैं। अगर हम इनके बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें तो इनका जो कैरापेस है वो हाई होता है। उसके अलावा इनकी जो आइज़ है वो काफ़ी डिस्टिंक्टिव होती हैं, क्योंकि इनका जो आइज़ का पैटर्न है जो कि हेक्सागोनल पैटर्न है, ये किसी दूसरी फैमिली के अंदर मौजूद नहीं है। तो आमतौर पर जो स्पाइडर्स हैं इनको आइडेंटिफाई करने के लिए जब एक टैक्सोनॉमिस्ट इनके डिफरेंट करैक्टर्स को स्टडी करता है तो इनकी आंखों को स्टडी करने के लिए वो माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल करता है। लेकिन फैमिली ऑक्सियोपिडी के जो मेंबर्स हैं इसको बगैर माइक्रोस्कोप के भी आसानी से पहचाना जा सकता है इनके आई पैटर्न की वजह से। उसके अलावा इस फैमिली के जो मेंबर्स हैं वो ब्राइटली कलर्ड होते हैं और कुछ मेंबर्स इसमें क्रिप्टिक कलरेशन रखते हैं। उसके अलावा इसके अगर कैरापेस की हम बात करें तो इसका जो कैरापेस है it is longer than wide और इसका जो एब्डोमेन है वो ओवल होता है और इनकी जो टांगे हैं उनके ऊपर वाज़े कंस्पिक्वस किस्म के स्पाइंस मौजूद होते हैं जो कि एक टिपिकल करेक्टर है इस फैमिली के लिए जो है। उसके अलावा आल्दो इनकी जो आई साइट है इसको अगर हम कंपेयर करें फैमिली साल्टिसिडी के मेंबर्स के साथ तो इनकी आई साइट साल्टिसिडी के मुकाबले में कम डेवलप है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी दूर से अपने प्रे को डिटेक्ट कर सकते हैं और इस फैमिली के जो मेंबर हैं वो भी स्मॉल जंप्स कर सकते हैं, लेकिन इनका जो जंप है वो इतना बड़ा नहीं होता जितना फैमिली साल्टिसिडी के मेंबर्स होते हैं। उसके अलावा जब ये देखते हैं कि इसका जो प्रे है वो पौधे के ऊपर मूव कर रहा है तो ये अपने प्रे को चेज करने के लिए अपने प्रे के पीछे जाते हैं और पौधे के ऊपर वाले हिस्से तक भी पहुंच सकते हैं। इस वजह से क्योंकि ये पौधे के ऊपर और नीचे नीचे मूव करते रहते हैं, इसी वजह से इनको स्टॉकर्स भी कहा जाता है। उसके अलावा इन स्पाइडर्स के अंदर एक ख़ास बात यह है कि जो इनकी फीमेल्स हैं वो काकून्स बनाती हैं और उस काकून को किसी सबस्ट्रेट, किसी ट्री, किसी ब्रांच के साथ अटैच कर देते हैं। उसके अलावा ये देखने में आया है कि जो फीमेल स्पाइडर है इस काकून की हिफाजत करती है। ये भी देखने में आया है कि जब तक ये जो काकून है इसमें से जो एग्स हैं उनकी हैचिंग नहीं हो जाती, उस वक्त तक ये जो फीमेल्स हैं ये खाना पीना छोड़ देती हैं, क्योंकि ये चाहती हैं कि इनकी जो एग सैक है उसको प्रॉपर प्रोटेक्शन मिले और इसकी जो नस्ल है वो आगे बढ़े। इसी तरीके से जो मेल्स हैं ये डिफरेंट किस्म के सिग्नल्स, वाइब्रेशनल सिग्नल्स या फिर इवन ऑडिटरी जो सिग्नल्स हैं उनका भी इस्तेमाल करते हैं फीमेल को अट्रैक्ट करने के लिए। इस स्पाइडर इस फैमिली के जो स्पाइडर्स हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, इस वजह से एग्रीकल्चर के अंदर ये बहुत ही अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि ये देखा गया है कि फील्ड्स के अंदर अगर प्रे की तादाद कम है तो इस फैमिली के जो स्पाइडर्स हैं उनका जो कंजम्पशन रेट है वो भी कम होता है। लेकिन जैसे जैसे फील्ड के अंदर प्रे की डेंसिटी इंक्रीज करती है, ये जो स्पाइडर्स हैं ये अपना कंजम्पशन रेट भी इंप्रूव कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर प्रे की डेंसिटी फील्ड के अंदर पर प्लांट 10 है तो ये 3 प्रे कंज्यूम कर रहे हैं, लेकिन अगर प्लांट पर प्लांट जो प्रे की डेंसिटी है वो 10 से बढ़ के 15 हो जाती है तो ये पर डे जो कंजम्पशन है वो 3 से बढ़ा के 5, 6 या इससे भी ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसी तरीके से ये देखने में आया है कि इस फैमिली के जो मेंबर्स हैं वो अपना जो रिप्रोडक्टिव रेट है उसको भी मैनेज करते हैं according to the density of prey in the field. अगर फील्ड के अंदर प्रे की डेंसिटी ज़्यादा है तो ये ज़्यादा प्रे कंज्यूम करते हैं और तेज़ी से रिप्रोड्यूस करते हैं और नेक्स्ट जनरेशन प्रोड्यूस करते हैं। इसी वजह से इस फैमिली के जो स्पाइडर्स हैं उनको important biological control agent consider किया जाता है और फील्ड के अंदर इन स्पाइडर्स को कंजर्व करके हम पेस्ट की डेंसिटी को मिनिमाइज कर सकते हैं और क्रॉप की जो प्रोडक्टिविटी है उसको इम्प्रूव कर सकते हैं।